पहली न्यूज है कि हाल ही में आपदाओं के से निपटने के लिए कौन सा राज्य आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा? उड़ीसा। उड़ीसा एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर तीन तरह की आपदा आती है, चक्रवात, सूखा और बाढ़। तो यह राज्य लगभग जो है साल में छः से सात महीना ज़्यादा वहाँ ये सब आपदाएं आती हैं, परेशान रहते हैं लोग। तो इन आपदाओं से निपटने के लिए, खासकर प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा कौन सा राज्य? तो उड़ीसा है। ठीक है, दूसरी योजना है, दूसरा दूसरी न्यूज है कि भारत में किस राज्य के राज्य भर के सभी घरों में छत पर बारिश के पानी का संग्रहण अनिवार्य कर दिया गया है? तो वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु जो है राज्य ने यह घोषणा किया है कि जब भी बारिश का पानी होगा तो उसका संग्रहण करना हर व्यक्ति के लिए अनिवार्य होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि तमिलनाडु में सूखा ज़्यादा पड़, पड़ने लगा है आजकल। जब भी देखा होगा कुछ दिन पहले जो है ये चेन्नई में पानी की कमी बहुत ज़्यादा हो गई थी। ठीक है, इसी कारण से। तीसरा जो तीसरे न्यूज है बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी किस संगठन ने हाल ही में अभ्यास, सैन्य अभ्यास steadfast noon, steadfast noon की घोषणा की है? तो ये किसने किया है? नाटो ने। नाटो का यहाँ फुल फॉर्म क्या है? उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन ने हाल ही में स्टेड फास्ट नून नाम का अभ्यास शुरू किया है, जो कि 30 अक्टूबर दो, दो हज़ार बाईस तक चलेगा। मतलब ये दो तीस अक्टूबर तक चला है ये। ठीक है, अगली न्यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज ये भी है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। पहले तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय संविधान में कहाँ दिया गया है? तो ये प्रस्तावना में दिया गया है। तीन प्रकार के न्याय की बात कही गई है। तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो वो है हरियाणा। हरियाणा को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया है। उत्तर के आगे हम और दे सकते हैं इसकी व्याख्या। तो हरियाणा राज्य सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में देश में सर्वश्रेष्ठ राज्य हुआ है, घोषित किया गया है। ठीक है, सार्वजनिक मामलों के सूचकांक 2022 में हरियाणा देश के बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, तो सार्वजनिक मामलों के जो सूचकांक जारी किया जाता है तीन आधार पर जारी होता है। किस आधार पर? तो सामाजिक आधार पर, आर्थिक न्याय पर और राजनीतिक न्याय पर होता है। और यह तीनों राज्यों में हरियाणा न पहले स्थान पर पूरे देश में घोषित किया गया है। अगली न्यूज है, दक्षिण कोरिया में आयोजित अवार्ड समारोह में world city green, world green city का पुरस्कार किस राज्य को दिया मिला, किस राज्य को मिला है? तो यह हैदराबाद में, वो तेलंगाना में हैदराबाद, हैदराबाद राज्य वो शहर को दिया गया है।
हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 और living green for economic recovery and inclusive growth श्रेणी वर्ल्ड श्रेणी में वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड जीता है। किसने? तो ये हैदराबाद ने। ठीक है, अगली न्यूज की ओर आगे बढ़ते हैं। किस जगह, किस जगह हाल ही में स्तन कैंसर के प्रति जागरूकता लाने के लिए निम्स पिंक पावर रन का आयोजन किया गया है? तो यह जयपुर में किया गया है। निम्स यूनिवर्सिटी है जयपुर में, उसी की ओर से राजधानी जयपुर में हाल ही में पिंक पावर रन का आयोजन किया गया। किसके प्रति जागरूकता फैलाने के लिए? तो स्तन कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किया गया, क्योंकि आजकल एक बीमारी है, ये बीमारी बहुत ज़्यादा फैलती जा रही है। स्तन कैंसर को लेकर के लापरवाही और जो है अनदेखी के कारण ऐसा हो रहा है। तो उसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए कि जो है उस चीज़ को छुपाया ना जाए और उसके प्रति लोगों को जागरूक किया जाए, इसलिए ये रन किया गया कि लोगों का ध्यान उधर लाया जा सके। अगली न्यूज है कि हाल ही में किस देश के शिक्षा विभाग ने छात्रों को कर्ज में राहत के लिए बीटा वेबसाइट लॉन्च की, की है? तो वो है अमेरिका। अमेरिका ने अभी हाल में शिक्षा विभाग में जो है छात्रों को कर्ज देने के लिए, कर्ज से राहत देने के लिए एक बीटा वेबसाइट लॉन्च किया है अमेरिका ने। ठीक है, इसके आगे और भी न्यूज में दिया है कि अमेरिका ने शिक्षा विभाग ने हाल ही में बताया है कि ऋण लेने वाले छात्र कर्ज में राहत पाने के लिए बीटा वेबसाइट की सहायता ले सकते हैं। वहाँ के बच्चे अगर मान लो कोई पढ़ाई कर रहा है और पढ़ाई के लिए अगर ऋण लेता है तो उससे राहत के लिए ये जो है एक तरह की पहल शुरू की गई है अमेरिका के द्वारा। इसके बाद है आठवीं न्यूज है कि भुखमरी से पीड़ित लोगों को जागरूक पोषण आहार के बारे में जागरूक करने के लिए विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को अभी मनाया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, यहाँ से क्वेश्चन कई बार आ चुका है। तो 16 अक्टूबर को विश्व भर में विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्योंकि क्यों ऐसा किया जाता है? क्योंकि इसी दिन रोम, रोम कहाँ पर है? इटली की राजधानी रोम में खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 1945। तो आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो रोम, इटली में है। की स्थापना कब की गई थी? 1945 में 16 अक्टूबर को। इसीलिए विश्व खाद्य दिवस इस दिन मनाया जाता है। भुखमरी व कुपोषित पीड़ित व्यक्तियों को पोषण से भरपूर मिले इस, भरपूर मिले इस जागरूकता को फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगली न्यूज है कि शहीद सैनिक कल्याण कोष के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कौन सी वेबसाइट लॉन्च की है? तो मां भारती के सपूत, मां भारती के सपूत नामक वेबसाइट लॉन्च की गई है। किसने लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया गया है रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह के द्वारा और शहीद सैनिक कल्याण कोष के लिए किया जा रहा है ऐसा। ठीक है, शहीद सैनिक कल्याण कोष के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह एक वेबसाइट माँ भारती के सपूत लॉन्च किए, जिसके माध्यम से देशवासी योगदान, अपना योगदान जमा करा सकेंगे, दान दे सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं हम लोग। आज की अंतिम न्यूज़ है कि भारत का पहला ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फोर गुणे सेवन सौर ऊर्जा से चलने वाला गाँव किसे घोषित किया गया है? तो गुजरात के मोढेरा गाँव को घोषित किया गया है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। तो मोढेरा गाँव भारत का पहला ऐसा गाँव है जो 24 घंटे सातों दिन सौर ऊर्जा से चलता है। यहाँ और किसी तरह की लाइट का उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग यहीं तक करते हैं। नेक्स्ट न्यूज में हम लोग इसके आगे बढ़ेंगे और अगर किसी को किसी न्यूज़ में कोई समस्या हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और किसी तरह का अगर कोई भी क्वेश्चन ऐसा हो जो आपको समझ नहीं आता है तो आप उसको कमेंट कमेंट में कर दीजिएगा, उससे भी जुड़े हुए क्वेश्चन को आपको बताया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसके बाद इस जो है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Okay, thank you.